हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Central Bank Of India में अगर आप ATM कार्ड अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको किस तरह से इस फॉर्म को फिलअप करना होगा। आज की वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। आप फॉर्म को देख सकते हैं, कुछ इस तरह से फॉर्म होता है। ये फॉर्म आपको बैंक में आपको इजीली मिल जाएगा, तो आपको बैंक से इस फॉर्म को ले लेना है और मैं आपको बताता हूँ कि इस फॉर्म को आपको कैसे फिलअप करना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको जिस ब्रांच में आपका अकाउंट होगा उस ब्रांच का नाम लिख देना है। यहाँ पे आपको ये वाला जो पार्ट है इसको स्किप करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है कार्यालय उपयोग हेतु, तो इसमें आपको कुछ नहीं फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पे सबसे फर्स्ट वाला सेक्शन में आपको अपना नाम लिख देना, जो भी आपका नाम होगा, उपनाम, प्रथम नाम और यहाँ पे मध्य नाम। यहाँ पे हिंदी में ये फॉर्म है, मैं आपको इसका इंग्लिश में भी मैं आपको बता दूँ। प्रथम जैसे कि दीपक, यहाँ पे कुमार और यहाँ पे सरोज। तो फर्स्ट नेम में आपको पहले दीपक लिखना है, मध्य नेम, मिडिल नेम में जो होगा, उसके बाद लास्ट नेम, उप नेम, जो लास्ट नेम है उसको उपनाम बोलते हैं। तो यहाँ पे लास्ट नेम, इस चीज़ का आप खास ध्यान रखेंगे। सबसे पहले आपको लास्ट नेम लिखना है, उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखना है, उसके बाद आपको मिडिल नेम लिखना है। उसके बाद यहाँ पे कार्ड पे उभरा हुआ नाम, मतलब जो कार्ड रहेगा, जो आपका ATM कार्ड मिलेगा उस पर जो नाम लिखा हुआ रहेगा उस पर आपको क्या करना है, अपना नाम ही लिख देना। तो यहाँ पे आपको अपना नाम पूरा लिख देना है। उसके बाद आपको अपना फादर नेम लिख देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ दे देना है, जन्म तिथि आपको दे देना है। उसके बाद यहाँ से आपका जेंडर यहाँ पे लिंग आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे पुरुष स्त्री जो भी होंगे उसके बॉक्स के आगे आपको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे वर्तमान कार्डों का विवरण, अगर आपके पास पहले से कार्ड होगा तो उसका डिटेल आपको देना होगा, अगर नहीं होगा तो इस पे इस पार्ट को आपको छोड़ देना होगा। उसके बाद यहाँ पे प्रेषण का पता, मतलब यहाँ पे करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपसे पूछा जा रहा है और यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस जो अस्थायी पता है, तो आपका अगर दोनों सेम होगा तो दोनों में भर दीजिएगा और नहीं होगा तो फिर आपको डिफरेंट डिफरेंट इसमें फिलअप करना होगा। उसके बाद आपको नाइन्थ वाला कॉलम है, नाइन्थ वाला कॉलम यहाँ पे आवास, कार्यालय और यहाँ पे मोबाइल नंबर, मतलब टेलीफोन संख्या अगर आपका रेसिडेंस का होगा या ऑफिस का होगा या फिर मोबाइल नंबर होगा तो यहाँ पे मैक्सिमम लोग मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर ही आप दे देंगे। अगर ऑफिस का कुछ मोबाइल नंबर होगा वो भी दे देंगे, आवास रेसिडेंस घर का कोई लैंडलाइन नंबर होगा तो वो भी यहाँ पे आप दे सकते हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर मोबाइल नंबर ही आप दे देंगे यहाँ पे। उसके बाद टेंथ में आपको ईमेल आईडी आपको यहाँ पे दे देना है। उसके बाद नीचे नीचे आने के बाद यहाँ पे खाते का विवरण, मतलब खाते का आपको डिटेल इसमें देना है, जिसमें कि आपका प्राथमिकता मतलब जो प्राइमरी अकाउंट होता है, मतलब जो आपका मेन अकाउंट है उसका ब्रांच लिख देना। उसके बाद उसका टाइप ऑफ अकाउंट मतलब खाते का प्रकार क्या है। उसके बाद अपना अकाउंट नंबर होगा उसको लिख देना। उसके बाद खाते का नाम, मतलब खाता पर जो नाम होगा आप अपना नाम यहाँ पे लिख देंगे। बाकी यहाँ पे द्वितीय खाता, जैसे कि अगर किसी का ज्वाइंट अकाउंट रहता है तो उसमें यहाँ पे सेकंड वाला एप्लीकेंट का भी नाम देना पड़ता है। अगर आप चाहते हैं कि अ, मतलब उस ATM पे सेकंड वाला जो एप्लीकेंट है वो भी यूज करे, तो यहाँ पे आपको सिंगल अकाउंट होगा तो सिंगल ही आपको डिटेल देना है। बाकी यहाँ पे कुछ आपको यहाँ पे हिंदी में डिटेल्स दिख जाएगा, इसको आप पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको सिंपली अपना नाम लिख देना है, यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर कर देना है, यहाँ पे भी आपको सिग्नेचर कर देना है। बाकी आपको इसमें कुछ नहीं फिलअप करना है, नीचे में भी आपको कुछ नहीं फिलअप करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है केवल शाखा उपयोग हेतु, तो इसमें भी आपको कुछ नहीं फिलअप करना है। बाकी आप पीछे आएंगे, पीछे में आपको कुछ नहीं मिलेगा, बस ये फॉर्म इतना ही था फिलअप करना था।
तो आप इस तरह से आसानी से आप इस फॉर्म को फिलअप कर लेंगे। इस फॉर्म को फिलअप करते हैं तो आपको सेंट कैश debit कार्ड जो होता है Central Bank Of India का, वो आपका आसानी से मिल जाएगा। और इसके साथ आपको क्या करना है, इसके साथ आपको जो डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है, आपको इस जो बैंक का पासबुक का जो फ्रंट आपका होता है, फ्रंट जो यहाँ पे डिटेल आपका लिखा रहता है अकाउंट का और एड्रेस वगैरह सारा लिखा रहता है, उसका जेरोक्स करना है, इसके साथ अटैच करना है। और अगर अगर कहीं कहीं बैंक में आपका आधार कार्ड भी मांगा जाता है तो आपका आधार कार्ड भी आपको जीरोक्स करके इसके साथ आपको अटैच कर देना है। तो आप इस तरह से आसानी से Central Bank Of India का जो सेंट कैश debit कार्ड जो होता है उसके लिए आप आवेदन फॉर्म इस तरह से आसानी से फिलअप कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो में समझ में आ गया होगा कि इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना है। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।